नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में BANK PRIVATISATION का ये वीडियो है, मार्केट अपडेट्स का ये वीडियो नहीं है। पहली चीज यानी कि BANK PRIVATISATION को लेकर जो नया अपडेट आया है साहब, ये अपडेट कह लो, नया कह लो या साहब वही पुराना कह लो, यानी कि हर बार आपके सामने कोई ना कोई बैंकों के नाम आ ही रहे हैं। आज ये कल वो, आज ये कल वो, आज आए हैं आईओबी और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। इससे पहले नीति आयोग ने तीन बैंकों के नामों की सिफारिश की थी। किसे? कोर समिति की, जो साहब एक मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ने एक कमेटी बना रखी है, उसको तीन नामों की सजेशन किया था। कौन से वो तीन नाम थे? एक आईओबी था, एक सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया था, एक बीओएम था। आईओबी बीओएम 30 जून की बैठक में भी होंगे सम्मिलित। बचा कौन सा? Central bank of India. मैंने पहले ही कहा था इसको इसीलिए नहीं बुलाया जा रहा है, शायद शायद इसको प्राइवेटाइजेशन किया जा सके। लेकिन दोस्तों अब पूरी हिस्सेदारी नहीं बेची जाएगी, यही एक ट्विस्ट है। अब हिस्सेदारी बेचने की खबरें आ रही हैं इक्यावन प्रतिशत, यानी कि सरकार इसमें इक्यावन प्रतिशत की हिस्सेदारी बेचेगी। अच्छा ये होता, अच्छा तो वैसे मर्जर ही सबसे बेहतर विकल्प है, लेकिन सरकार का क्या करें भाई, सरकार ने कह ही दिया था कि दो बैंकों का निजीकरण किया जाएगा। अब सरकार को भी अपने मेरे ख्याल से इरादों पर अटल रहना है, नहीं तो विपक्ष कहेगा कि क्या हुआ जी, आप तो दो बैंकों का निजीकरण कर रहे थे, अब क्या हुआ। इसीलिए दोस्तों सरकार को कुछ ना कुछ मेरे ख्याल से करना पड़ सकता है, लेकिन, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा जल्दी होगी। उससे पहले कई घटनाक्रम, कई मोड़ आएंगे इस BANK PRIVATISATION यानी निजीकरण को लेकर। मैं आपको बता रहा था इक्यावन प्रतिशत का इसमें रोल क्या है। देखो दोस्तों, इक्यावन प्रतिशत का जो ये नया ट्विस्ट आया है, यानी कि जो दो बैंकों के साथ अब ये नया ट्विस्ट आ गया है कि सरकार पहले चरण में फर्स्ट फेज में आईओबी और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में इक्यावन प्रतिशत की हिस्सेदारी बेच सकती है। और जो बैंकिंग संशोधन अधिनियम है उसका बिल साहब इसी मानसून सत्र में आ सकता है। ये लंबी चौड़ी प्रक्रिया है, अभी बहुत दिन चलेगी। इससे आपको कोई विचलित होने की या कोई घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये इक्यावन प्रतिशत दोस्तों बिल्कुल सही एक मेरे ख्याल से कार्य कह सकते हैं आप कि हो रहा है। नब्बे प्रतिशत से भाई साहब जब सरकार पूरी की पूरी हिस्सेदारी बेच रही थी तो उससे कम से कम अब बात इक्यावन प्रतिशत पे तो आई। ये एक खुशी का मैटर हो सकता है, यानी कि खुश होने के चा-, मेरे ख्याल से आपको ज़रूरत है और आपको खुश होना भी चाहिए, क्योंकि पहले सरकार पूरी हिस्सेदारी बेच रही थी, अब बात आती है इक्यावन प्रतिशत की। आगे ये घूम के इक्यावन उनचास ना हो जाए, यानी सरकार उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी बेच दे और इक्यावन अपने पास रखे। इक्यावन प्रतिशत की हिस्सेदारी अगर सरकार के पास रह गई तो गारंटी से जो मेरी बातें हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में एक एक शब्द आपको बताया है, वो डेफिनेटली दोस्तों सच होगा। मैंने आपसे कहा था किसी की नौकरी नहीं जाएगी। ये सारा खेल जो इक्यावन और उनचास प्रतिशत का हो रहा है, ये आप लोगों की जॉब सिक्योरिटी के लिए हो रहा है, जॉब सिक्योरिटी के लिए। जब सरकार की दोस्तों इसमें ज़्यादा प्रतिशत के साथ हिस्सेदारी रहेगी और जो भी सरकार बैंक को प्राइवेटेशन निजीकरण करेगी, किसी भी मैनेजमेंट को देगी, तो उसमें जो ज़्यादा नियम और अधिकार होंगे वो सरकार के ही होंगे, क्योंकि उसकी सरकार की हिस्सेदारी इक्यावन प्रतिशत होगी। लेकिन अभी जो है सरकार ये कह रही है कि मैं इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी बेचेंगी, यानी कि सरकार अपनी जो है इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी बेचेगी। फिर सरकार की कितनी रहेगी? फिर सरकार की रहेगी साहब उनचास प्रतिशत। फिर भी दोस्तों बहुत फायदा है मैनेजमेंट के साथ जॉइंट वेंचर करते समय, यानी कि जब ये डील साइन होगी उस समय बहुत सारी चीजें सरकार खोल के रख सकती है और वो सारी चीजें दोस्तों आपकी जॉब सिक्योरिटी के लिए ही हो रहा है। ये सब कुछ आपकी मानो, यकीन मानो कि आपकी जॉब सिक्योरिटी के लिए ही सब कुछ हो रहा है। और अभी ये जल्दबाजी होगा कहना कि आज अगर सरकार ने दो बैंकों के नाम लिए हैं तो अभी एक महीने में सरकार इनका निजीकरण कर दे। अभी तो बहुत लंबी चौड़ी प्रक्रिया है। उस दौरान दोस्तों आपको कुछ और बैंकों के नाम भी सुनने मेरे ख्याल से सामने आ सकते हैं, न्यूज़ यानी कि कुछ और अपडेट्स भी आ सकते हैं BANK PRIVATISATION को लेकर। अभी तो आईओबी और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के नाम आए हैं, फिर कुछ और बैंकों के नाम भी आ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सरकार ने इन्हीं बैंकों पे मोहर लगा दी है। ये एक सीएनबीसी टीवी चैनल पे न्यूज़ आज प्रसारित हुई और सूत्रों के हवाले से है। MKMFS या कोई इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता जब तक सरकार का कोई सरकारी नोटिफिकेशन ना आ जाए, गजट ना आ जाए। तो कुल मिला के दोस्तों बात सामने यही निकल आती है कि संबंध जो रिलेशन है, जब भी इस तरह की न्यूज़ आएंगी आप इसका सीधा साधा संबंध शेयर मार्केट से होते हुए देखोगे। ज़्यादा कुछ मैं नहीं बता सकता, ज़्यादा कुछ मैं आपको दोस्तों नहीं बता सकता। मैं चाहता तो इसकी पूरी कैलकुलेशन बता देता कि अब तक बैंकों की मार्केट कैप कितनी बढ़ गई है, सरकार का विनिवेश लक्ष्य कितना है एक दशमलव पिछहत्तर लाख करोड़, और अब तक कितना पैसा सरकार ने कमा लिया है। सब कुछ बिल्कुल स्पष्ट डिट्टो खोल के बगल में स्क्रीन में चलाने की कोशिश कर देता, लेकिन नहीं साहब, ये मैंने आपसे कह रखा है, जब तक प्राइवेटेशन के दो नाम क्लियर नहीं हो जाते, सरकार की पूरी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती, तब तक मैं वो सारी चीजें आपको नहीं बता सकता। सिर्फ मैं अपनी रणनीति के तहत कार्य करता हूं। MKMFS के जितने व्यूअर्स मेंबर्स हैं उन्हें कौन से शेयर्स में बाय करा रहा हूं वो सब कुछ वो जानते हैं। आज भी आपने इनके शेयर्स में अपर सर्किट होते हुए देखा, लगते हुए देखा होगा। डेफिनेटली जब भी इस तरह के अपडेट्स आएंगे, इनके जो स्टॉक प्राइस है, इन बैंकों के स्टॉक प्राइस में दोस्तों आपको एक अच्छा खासा अपवर्ड होते हुए दिखेगा और इसी का संबंध आप इस न्यूज से मान के चलिए। न्यूज आती रहेंगी, इनके रेट बढ़ते रहेंगे, पैसा आता रहेगा। किसके पास? बैंकों के पास। कहां से? आपको पता है कौन खरीदेगा, कौन खरीद रहा है आईओबी? अरे यार बताओ कौन खरीद रहा है? सभी खरीद रहे हैं, हम भी खरीद रहे हैं, आप भी खरीद रहे हैं। तो दोस्तों डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप में कहीं ना कहीं से बैंकों के पास पैसा आ जाए, यही सरकार चाहती है। सरकार का मकसद ही यही है। समझ गए आप सारी चीज़? तो सब कुछ साहब मेरे ख्याल से अब बताने के लिए इसमें मेरे ख्याल से अपडेट में कुछ ऐसा है नहीं। बाकी जो भी कुछ आपके क्वेश्चंस, कमेंट्स, मैसेज होंगे वो साहब व्हाट्सअप कन्वर्सेशन में आप मुझसे पूछ सकते हो। IOB central bank of India पहले चरण में इक्यावन प्रतिशत के साथ सरकार अपनी हिस्सेदारी बेच सकती है। मानसून सत्र में इसका बिल ला सकती है, बैंकिंग संशोधन अधिनियम कर सकती है। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक मीटिंग होगी, उसी के बाद दोस्तों बैंकों के नाम का फाइनल होगा। प्रक्रिया अभी बहुत लंबी चौड़ी है और उससे पहले आपको कुछ और बैंकों के नाम सुनने को मिल सकते हैं। तो चलिए अपने आज के इस वीडियो के दूसरे पार्ट में चलते हैं। वीआरएस के ऊपर दोस्तों आपने बहुत क्वेश्चंस करे। देखिए वीआरएस क्या होता है? वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना, यानी कि अपने आप, आपका अगर इच्छा है तो आप लो, नहीं इच्छा है तो ना लो। इसके नाम में ही सब कुछ है। बहुत सारे दोस्तों क्वेश्चंस मेरे इस पे आए थे कि सर हमें क्या करना चाहिए, लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, आगे क्या होगा, कैसे होगा। बहुत सारे क्वेश्चंस आए और मैंने बहुत सारे उसके जवाब देने की दोस्तों कोशिश करी, फिर भी कुछ मेरे ख्याल से रह गए। उसमें मेन जो क्वेश्चंस था वो यही था कि सर जो इसमें पैसा मिलेगा उसकी गणना कैसे होगी, यानी कितना पैसा मिलेगा। मेन बात दोस्तों सब घूम फिरा के सब जगह से यही आती है कि पैसा कितना मिलेगा। दो क्वेश्चंस इसमें बहुत अच्छे लगे मुझे। एक तो इसमें दोस्तों क्वेश्चंस था, मैसेज था कि सर इसका पेंशन पे क्या प्रभाव पड़ेगा। मैंने आपको बता रखा है एनपीएस, ओपीएस, यानी न्यू पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम। इसमें बहुत सारे दोस्तों संशोधन चेंजेस समय समय पर आते हैं। अभी एक लेटेस्ट अपडेट आया था, वो मैं मेरे ख्याल से आप सभी को व्हाट्सएप कन्वर्सेशन में बताता रहता हूँ। तो मैं आज सोचा, मैंने आज सोचा कि कुछ इसके पॉइंट, यानी कि जो क्वेश्चंस आपने किए थे, जैसे सबसे पहला क्वेश्चन यही था कि सर इसमें पैसा कितना मिलेगा और जो पैसा हमें मिलेगा उस पर क्या टैक्स लगेगा, तो मैंने सोचा इसका ही आंसर आज मैं आपको दे देता हूं। बाकी पेंशन पे इसका क्या असर होगा वो थोड़ा एक लंबा मैटर है, उसकी वीडियो बनानी पड़ेगी। वो चीज़ दोस्तों एक अच्छी है और मेरे ख्याल से उस पर एक अच्छा खासा वीडियो बन सकता है। बाकी सारी चीज़ आपको पता है कि वीआरएस वीआरएस कौन लाता है, क्यों लाया जाता है। भाई वीआरएस सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी कभी हिस्सेदारी बिक्री होती है, किसी विदेशी संस्थागत को लेके आते हैं, जब भी सरकार कुछ नया प्रोग्राम करती है, सरकार अपने वित्तीय बोझ को कम करना चाहती है, जो कर्मचारियों का वेतन वगैरह उसको कम करना चाहती है, उसकी वजह से दोस्तों ये वीआरएस लाया जाता है। अभी पिछले सन 2020 में एसबीआई भी ऐसी स्कीम लेके आया था। इसमें एज, इसमें जो 25 साल की सर्विस पूरी कर चुके हों या जिनकी एज 55 साल हो गई हो, वो वीआरएस लेने के पात्र होंगे। सबसे मेन मुद्दा होता है इसमें दोस्तों कि जो पैकेज सरकार निर्धारित करती है वो क्या चीज, वो कैसे निर्धारित करती है। देखिए वो इस तरह निर्धारित होता है कि आप मान लिया आपकी उम्र 55 साल है, आपकी उम्र 55 साल है, वैसे अमूमन रिटायरमेंट की 60 साल होती है, आपके 5 साल बचे हैं अभी सर्विस में, तो जो सरकार आपका पैकेज बनाती है वो पिछली 18 महीने के जो भी आपकी सैलरी आती है उसके अनुसार ही बनाया जाता है। मान लिया पिछले 18 महीने से आपको 1 लाख रुपए मिल रहा है, ठीक है साहब, तो 1 लाख गुणा, आप 1 लाख को गुणा करो 12 से, कितना हो गया 12 लाख। ये 12 लाख को गुणा करो 5 से, कितना हो गया 60 लाख। मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, 1 लाख मैंने एग्जाम्पल लिया है कि सरकार आपको आपका जो पैकेज बनाएगी वो आकर्षण पैकेज की घोषणा होती है ना, आकर्षण पैकेज, सरकार आकर्षित पैकेज लाएगी, आपको बहुत ज्यादा पैसा मिलेगा। तो वही चीज तो मैं बता रहा हूं। मान लिया आपकी सैलरी 1 लाख है, 12 से आप इसको गुणा करोगे, 5 साल आपकी सर्विस के बचते हैं, आपकी उम्र 55 साल है, आपकी सैलरी 1 लाख है, तो 1 लाख इंटू बारह, बारह लाख। आपकी उम्र मेरे ख्याल से कितनी सैलरी का, मेरे ख्याल से आपका समय कितना बचा है, आपका समय बचा है दोस्तों 5 साल, तो 12 पंजे 60, तो 60 लाख के हिसाब से आपको सरकार देगी इसका 50%, 30 लाख। ठीक है साहब। इसमें ग्रेजुएटी, मेरे ख्याल से पेंशन्स वगैरह बहुत सारी स्कीमें, कुछ जो संस्थाएं हैं वो मेडिकल क्लेम वगैरह भी देती हैं, बहुत सारे जो दोस्तों इसमें सुविधा देती हैं। आकर्षण पैकेज इसको और भी बना सकती है सरकार, वो इसको चाहे तो 60% भी कर सकती है। ये कैलकुलेशन होती है, इस तरह आपका एक पैकेज बनाया जाता है। आपको डिसाइड करना है, डिसाइड आपको करना है कि जो मुझे पैसा मिल रहा है वो ज़्यादा है जो मैं सर्विस में रह के कमा सकता हूं। यानी कि आपको ये सोचना है कि जो मेरी सर्विस अभी बची हुई है वो पैसा जो मुझे मिल रहा है क्या वो ज़्यादा है या कम है, डिसाइड आपको करना है। अगर कम है वीआरएस लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपको लगे कि इतना पैसा तो मेरी बची हुई सर्विस में मुझे नहीं मिल सकता, फिर आप वीआरएस ले लीजिए और उसको कहीं सही जगह इन्वेस्टमेंट करिए फिर साहब, और कहीं अच्छी जगह जॉब करिए अगर आप जॉब करने की स्थिति में हैं, नहीं तो आराम से घर पे। अगर आपको मेरे ख्याल से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का तरीका आया हुआ है, समझा हुआ है, फिर कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन दोस्तों जब हम इसको नेशनल सॉरी नेशनल कह रहा हूँ, न्यू पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम में कैलकुलेशन करते हैं, उसमें चेंजेस रूल्स बहुत सारे हो जाते हैं, क्योंकि इसका कुछ पार्ट हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है सरकार की गाइडलाइन के हिसाब से, और कुछ ही पैसा हमारे हाथ में आता है, तो वो मैटर थोड़ा सा अलग हो जाता है। अब बात आती है दोस्तों कि इस पे टैक्स कितना लगता है। जो हमें टैक्स मान लिया कि जो हमें पैसा मिलेगा, जो हमें सरकार पैसा देगी, उस पे दोस्तों टैक्स कितना लगता है और किस धारा के तहत टैक्स मेरे ख्याल से इसमें छूट मिलती है। असेसमेंट ईयर, सिर्फ जिस जब आपको जिस साल में आपको पैसे मिलेंगे उसी साल में दोस्तों ये टैक्स की सुविधा मिलेगी। धारा 10 सी के अनुसार आपको ये छूट मिलेगी और साहब 5 लाख इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लिमिट है, 5 लाख तक की आपको इसमें छूट मिलेगी। वो जब मिलेगी जब आपने ये पैसा प्राप्त किया। ये नहीं आप सोचोगे हर साल हमें मुझे छूट मिलती रहे कि मैंने वीआरएस लिया है तो हर साल मुझे छूट मिलती रहे, सिर्फ असेसमेंट ईयर। बाकी इसमें दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, टेन सी की धारा के तहत इसमें छूट मिलेगी। बाकी जो न्यू पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम है उसके बारे में वीडियो आगे मैं बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ये आज का एक वीडियो था, अपडेट्स मैंने आपको बता दिया। अपडेट्स से बहुत सारी चीज़ें निकल के सामने आ रही हैं और उन चीज़ों को रखिए ध्यान साहब, वही चीज़ें आपके हैं आएंगी काम। यानी इक्यावन प्रतिशत को रखिए साहब ध्यान और यही चीज़ दोस्तों आएंगी आपके काम। इसी इक्यावन प्रतिशत पे पूरा अब खेल घूमेगा, पूरा दोस्तों खेल घूमेगा इसी इक्यावन प्रतिशत पे। ये उनचास और इक्यावन अगर अल्टा पलटी हो जाए ना तो साहब क्या कहने, क्या कहने साहब, सरकार के पास पैसा भी आ जाएगा साहब, बैंकों का प्राइवेटेशन भी हो जाएगा, कर्मचारी भी खुश रहेंगे, सब खुश साहब, सब खुश। और मैं शुरू से कहता आ रहा हूं कि किसी को कोई प्रकार, किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं। सरकार बहुत ही मेरे ख्याल से तरीके से डिसिप्लिन से काम कर रही है और मेरे ख्याल से बिल्कुल उसने सोच रखा है कि उसे करना क्या है। बैंकों को भी बचा के ले जाना है, कर्मचारियों को भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होने देनी है, बैंकों का निजीकरण भी, निजीकरण भी कर देना है। पैसा भी आ गया, निजीकरण भी हो गया, कर्मचारियों की किसी की भी नौकरी नहीं गई, ना वीआरएस का चक्कर ना कुछ चक्कर। बेकार में खामा खा की चिंता आप लोग ले रहे हो, सर ये क्या हो गया आईओबी और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अरे भाई आज आईओबी और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, कल किसी और बैंक का नाम आ जाएगा, इनके बैंकों में आज सर्किट लगा है, उनके बैंक उन, उनके नामों के बैंक <laughs> उसमें मेरे ख्याल से स्टॉक प्राइस में अब अगले दिन सर्किट लग जाएगा। मतलब कहने का यह है कि जैसे आज बैंकों के नाम आए हैं आईओबी और सेंट्रल बैंक, आज इनके स्टॉक प्राइस में सर्किट लगा है, फिर कल दो बैंक आएंगे, कल उनके प्राइस के में भी सर्किट लगेगा, घुमा फिरा के पैसा आ ही जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों आज का वीडियो समाप्त करने की मुझे इजाज़त दीजिए। मुलाकात होगी कल फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक कीजिए इंतज़ार। फाइनली आपसे नमस्कार।